और वहीं देखिए, Jharkhand को लेकर अब BJP की मैराथन बैठकें भी शुरू हो चुकी है। दोपहर साढ़े तीन बजे अमित शाह के साथ कोर ग्रुप की बैठक है। शाम सात बजे इसके बाद BJP सीईसी की बैठक भी बुलाई गई है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस बैठक में मौजूद रहेंगे। आपको बता दें कि सुबह ही दिल्ली में ही Jharkhand BJP कोर ग्रुप की मीटिंग हुई है और अगले 48 घंटों में Jharkhand की लिस्ट जारी हो सकती है, ये BJP की तरफ से बयान सामने आया है। अगले 48 घंटों में Jharkhand में गठबंधन के तहत जो लिस्ट है, पहली लिस्ट वो जारी की जाएगी। कुमार गौरव हमारे साथ बने हुए हैं। कुमार गौरव, क्या कुछ रणनीति अब दिख रही है? क्योंकि बैठकें तो हम देख रहे हैं, मैराथन बैठकें चल रही हैं, लेकिन गठबंधन के तहत क्या सीट शेयरिंग फॉर्मूला होगा और क्या कुछ रणनीति रहेगी BJP की?
देखिए बिल्कुल, जहाँ तक Jharkhand का सवाल है, इक्यासी सदस्यों की विधानसभा है वहाँ और पाँच तारीख को अगले पाँच जनवरी को विधानसभा का कार्यकाल खत्म हो रहा था और ऐसे में आज चुनाव का ऐलान हो रहा है और माना जा रहा है कि दो से तीन फेज में चुनाव होंगे। जहां तक BJP का सवाल है, पिछले पंद्रह दिनों में BJP के राज्य के कोर ग्रुप की लगभग सात आठ बैठक हो चुकी है, जिसमें उम्मीदवारों के नाम पर चर्चा, सीट को लेकर
तो बता दें आपको, देखिए लगातार बैठकें, मैराथन बैठकें इसे कहा जा सकता है। पिछले पंद्रह दिनों से लगातार Jharkhand को लेकर सीट शेयरिंग क्या फॉर्मूला रहेगा, गठबंधन के तहत कौन-कौन पार्टियां रहेंगी और उनका क्या हिस्सा रहेगा। आप गौरव अपनी बात पूरी कीजिए।
गड़बड़ है। देखिए बिल्कुल, जहां तक सीट शेयरिंग का सवाल है, BJP मोटे तौर पे सहयोगियों के साथ उसका गठबंधन का जो फॉर्मूला है वो तय हो गया है। सूत्रों के मुताबिक अभी तक ऑफिशियली ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन आपको बताएं जो सबसे बड़ी सहयोगी है आजसू महतो की जो पार्टी है, उसको नौ से ग्यारह सीटें मिलेंगी। एक सीट पे कहीं अभी भी कंफ्यूजन है। आज जब शाम को सीईसी की बैठक होगी BJP की सात बजे, उससे पहले इसे सुलझा लेने की बात कही जा रही है। वहाँ जनता दल यूनाइटेड यानी नीतीश कुमार की जो पार्टी है, जिसके साथ बिहार में BJP सत्ता में साझेदार है, वो भी एनडीए गठबंधन के तहत चुनाव लड़ेगा Jharkhand में। उनको दो सीटें दी गई है और वो उसको स्वीकार कर चुके हैं। इसके अलावा तीसरी जो लोक जनशक्ति पार्टी यानी चिराग पासवान जो कि सत्ता में केंद्र में सहयोगी है, उसे भी BJP अपने साथ एनडीए गठबंधन में ही रखकर चुनाव लड़ना चाहती है। और चूंकि अभी चिराग पासवान बाहर हैं, कल परसों में वो आएंगे, लेकिन मोटे तौर पर एक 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 स्वीकार कर लिया गया है एलजेपी की तरफ से कि वो भी गठबंधन में ही चुनाव लड़ेगा, उन्हें भी एक या दो सीट दी जाएगी। तो कुल मिलाकर आजसू, जनता दल यूनाइटेड और इसके अलावा फिर रामविलास पासवान यानी चिराग पासवान की जो पार्टी है, उससे मोटे तौर पर सैद्धांतिक सहमति हो गई है। सीटों का बंटवारा, सिर्फ सीट कितने चाहिए वो चिराग पासवान से नहीं हो पाई है। इसके अलावा आजसू और जदयू के साथ हो गया है। तो कुल मिलाकर BJP का अपना जो पैंसठ पैंसठ के छियासठ सीट के आसपास उसे लड़ना है, उसमें लगभग साठ के आसपास उम्मीदवारों का नाम भी BJP ने फाइनल कर दिया है। और आज जब आखिरी कोर ग्रुप की बैठक अब से कुछ देर बाद इसी BJP मुख्यालय में साढ़े तीन बजे से होगी, वहां अंतिम मुहर कोर ग्रुप की तरफ से लगाई जाएगी।
ठीक है,
उसके बाद सात बजे केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक होगी और ये भी BJP ने कहा है कि आज साढ़े तीन में चुनाव आयोग ऐलान करेगा, उसके अड़तालीस घंटे के अंदर BJP अपनी पहली सूची जो लगभग चालीस पचास उम्मीदवारों की होगी।
चलिए, तो 48 घंटे के अंदर पहली सूची BJP की Jharkhand के लिए जारी हो जाएगी, दावा किया जा रहा है BJP की तरफ से।